प्रश्न छः का पांचवा, निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक में न्यूनतम संख्या क्या जोड़ा जाए कि वह एक पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। इस प्रकार प्राप्त पूर्ण वर्ग संख्याओं का वर्गमूल भी ज्ञात करें। तो प्रश्न छः का पांचवा है पाँच सौ पच्चीस। तो पाँच सौ पच्चीस का हम भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करेंगे। तो भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करने के लिए दाईं ओर से दो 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 अंक का जोड़ा बना लेते हैं। तो पच्चीस एक जोड़ा में आ गया और पाँच, तो अब पाँच को लगाएंगे, ठीक है। दाईं ओर से दो दो अंक का जोड़ा बना लेंगे तो इधर से हो गया पच्चीस, फिर पाँच बच गया तो पाँच जो है अकेले बच गया है तो इसको यहाँ पे इस तरह से कर देंगे। तो पाँच किससे लगेगा, दो का वर्ग चार होता है, तीन का वर्ग नौ, तो दो का वर्ग यहाँ पे क्या लिखेंगे, चार। तो यहाँ पे चार लिख लेंगे। दो का वर्ग क्या होता है, चार, पाँच में से चार घटाएंगे तो एक आ जाएगा। यहाँ पे दो लिख देंगे क्योंकि दो से लगाए हैं, और यहाँ पे जोड़ेंगे, दो दो क्या होता है, चार। अब क्या करेंगे, पच्चीस को उतारेंगे ऊपर से, तो एक सौ पच्चीस हो गया। तो यहाँ पे जो अंक रखेंगे उसी से गुना करना है, ठीक है। तो दो लिखे हैं तो दो से ही गुना करेंगे, यानी बयालीस दूना होता है चौरासी, तो यहाँ पे चौरासी लिख देंगे और यहाँ पे दो लिखेंगे क्योंकि दो से लगाए हैं। अगर यहाँ पे तीन रखेंगे तो तीन से ही गुना करेंगे तो तैंतालीस दिया हो जाएगा, एक सौ पच्चीस से ज़्यादा हो जाएगा, इसीलिए दो रखेंगे और दो से ही गुना करेंगे तो बयालीस दूना चौरासी। अब घटाएंगे, पाँच में से चार गया एक, बारह में से आठ गया चार, यहाँ पे जोड़ेंगे, बयालीस दो हो गया चौवालीस। अब यहाँ पे क्या आया, इकतालीस। अब यहाँ पे कोई भी अंक रखेंगे तो और उसी से गुना करेंगे तो एक इकतालीस से ज़्यादा आएगा, इसीलिए अब नहीं लगेगा क्योंकि इकतालीस क्या है, छोटा है। अगर यहाँ पे एक भी रखते हैं और एक से गुना करेंगे तो चार सौ इकतालीस आएगा, तो अब ये नहीं लगेगा। तो इकतालीस क्या आ गया, शेष। इकतालीस क्या आ गया, शेष। तो अब यहाँ पे देखिए क्या कह रहा था कि पाँच सौ पच्चीस में न्यूनतम संख्या क्या जोड़ा जाए कि वह पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। तो यहाँ पे बाईस का वर्ग क्या होगा, देखिए बाईस का वर्ग बाईस का वर्ग होगा चार सौ चौरासी, बाईस गुना बाईस करेंगे तो क्या होगा? चार सौ चौरासी, ठीक है। तो चार सौ चौरासी तो पाँच सौ पच्चीस से छोटा हो जाएगा, हमें चाहिए इससे ज़्यादा, यानी इससे इसमें क्या जोड़ा जाए, यानी इससे बड़ा संख्या चाहिए। तो बाईस के बाद क्या होता है? तेईस, तो तेईस का वर्ग लेंगे तो तेईस का वर्ग हो जाएगा पाँच सौ उनतीस, यानी तेईस गुना तेईस कितना होगा? पाँच सौ उनतीस। तो पाँच सौ पच्चीस से ज़्यादा है पाँच सौ उनतीस, यानी अब क्या करेंगे? पाँच सौ उनतीस में से पाँच सौ पच्चीस को घटा देंगे तो कितना आएगा? चार आएगा। कितना आएगा? चार आएगा। यानी पाँच सौ पच्चीस में चार को जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा? पाँच सौ उनतीस। तो पाँच सौ पच्चीस में क्या जोड़ा जाए? तो चार जोड़ने पे जो संख्या आएगा वह क्या होगा? पूर्ण वर्ग होगा। यानी पाँच सौ उनतीस पूर्ण वर्ग संख्या है, क्योंकि पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल होता है तेईस। देखिए तेईस का वर्ग क्या होता है? पाँच सौ उनतीस। तो इसका उत्तर क्या हो गया? तो उत्तर हो गया चार कौमा तेईस, यानी चार जोड़ना है पाँच सौ पच्चीस में और जोड़ने के बाद जो संख्या आएगा उसका वर्गमूल होगा तेईस। तो इस तरह हम इसको हल करेंगे। फिर से एक बार समझ लेते हैं। तो पाँच सौ पच्चीस पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, क्योंकि देखिए शेष बच गया है यहाँ पे। तो बाईस का वर्ग होता है चार सौ चौरासी, ठीक है, बाईस यहाँ पे आया तो बाईस का वर्ग क्या होता है? चार सौ चौरासी। तो चार सौ चौरासी पाँच सौ पच्चीस से छोटा है तो तेईस का वर्ग लेंगे तो तेईस का वर्ग होता है पाँच सौ उनतीस। अब पाँच सौ उनतीस में से पाँच सौ पच्चीस को घटा देंगे तो क्या आएगा? चार, यानी पाँच सौ पच्चीस में चार जोड़ने पे पाँच सौ उनतीस आएगा। तो पाँच सौ उनतीस क्या है? पूर्ण वर्ग संख्या है। पाँच सौ पच्चीस के बाद यानी पाँच सौ पच्चीस में अगर चार जोड़ दें तो जो संख्या आएगा जोड़ने के बाद वह पूर्ण वर्ग संख्या होगा, क्योंकि पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल होता है तेईस। यानी पाँच सौ पच्चीस में क्या जोड़ा जाए? तो चार को जोड़ने पे चार जोड़ा जाए और जो संख्या आएगा उसका वर्गमूल होगा तेईस। छठा छठा प्रश्न है एक हज़ार सात सौ पचास। तो सबसे पहले हम भाग विधि से इसका वर्गमूल निकालने की कोशिश करते हैं। तो भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करने के लिए दाईं ओर से दो दो अंक का जोड़ा लगा लेते हैं। तो सत्रह आ गया, सत्रह किससे लगेगा? चार से। चार का वर्ग क्या होता है? सोलह, पाँच का वर्ग पच्चीस, तो पच्चीस तो ज़्यादा हो जाएगा, तो चार से लगा देंगे तो चार का वर्ग यानी चार गुना चार सोलह होता है। तो सत्रह में से सोलह घटाएंगे तो एक आ जाएगा। यहाँ पे चार लिख देंगे और यहाँ पे जोड़ेंगे। उसके बाद पचास को उतार देंगे ऊपर से, तो क्या आ गया? एक सौ पचास।
अब क्या करना है, यहाँ पे जो अंक रखेंगे उसी से गुना करेंगे, यानी यहाँ पे जो अंक होगा उसी से गुना भी करना है। जैसे एक रखें तो एक ही से गुना करेंगे, ठीक है। तो इक्यासी गुना एक इक्यासी, यहाँ पे एक लिख देंगे। अब इसको घटाएंगे और इसको जोड़ेंगे तो दस में से एक गया नौ, चौदह में से आठ गया छः, यानी उनहत्तर आ गया। अब नहीं लगेगा, ठीक है। तो उनहत्तर क्या हो गया, शेष। इसका मतलब हुआ कि एक हज़ार सात सौ पचास क्या है, पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। तो अब हम इकतालीस का वर्ग देखेंगे क्या होता है। तो इकतालीस का वर्ग होता है एक हज़ार छः सौ इक्यासी। इकतालीस का वर्ग होता है एक हज़ार छः सौ इक्यासी। तो एक हज़ार छः सौ इक्यासी एक हज़ार सात सौ पचास से कम है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, बयालीस का वर्ग लेंगे। इकतालीस के बाद होता है बयालीस, तो बयालीस का वर्ग, बयालीस का वर्ग होता है एक हज़ार सात सौ चौंसठ। तो एक हज़ार सात सौ चौंसठ जो है एक हज़ार सात सौ पचास से ज़्यादा है, यानी एक हज़ार सात सौ चौंसठ में से किसको घटा देंगे, एक हज़ार सात सौ पचास को। एक हज़ार सात सौ पचास को कितना आ जाएगा, तो एक हज़ार सात सौ चौंसठ में से एक हज़ार सात सौ पचास को घटाएंगे तो आ जाएगा चौदह। क्या आ जाएगा, चौदह। इसका मतलब हुआ कि एक हज़ार सात सौ पचास में अगर चौदह को जोड़ दें तो जो संख्या आएगा वो पूर्ण वर्ग होगा, ठीक है। तो एक हज़ार सात सौ चौंसठ पूर्ण वर्ग है, किसका वर्ग है, बयालीस का, क्योंकि बयालीस का वर्ग होता है एक हज़ार सात सौ चौंसठ। तो एक हज़ार सात सौ चौंसठ का वर्गमूल क्या होगा, बयालीस। तो इसका उत्तर में हम लिख देंगे, उत्तर में क्या लिखेंगे, चौदह कौमा बयालीस, यानी एक हज़ार सात सौ पचास में चौदह जोड़ना है और जो जोड़ने पे जो संख्या आएगा उसका वर्गमूल होगा बयालीस। तो इस तरह हम इसको हल करेंगे। सातवां प्रश्न, दो सौ बावन। तो दो सौ बावन का हम वर्गमूल ज्ञात करेंगे।
तो भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करने के लिए दाईं ओर से दो दो अंक का जोड़ा लगा लेते हैं। तो पहले क्या आया, दो। देखिए दो अंक का जोड़ा लगाने पे दो बचा, तो दो को लगाएंगे तो दो किससे लगेगा, एक से, क्योंकि एक गुना एक एक होता है, एक का वर्ग एक होता है, दो का वर्ग चार, तो दो से नहीं लगेगा क्योंकि दो का वर्ग चार होता है, चार ज़्यादा हो जाएगा दो से, तो एक से लगाएंगे तो एक गुना एक एक, एक यहाँ पे लिख देंगे, इसमें से घटाएंगे, दो में से एक गया एक, यहाँ पे जोड़ेंगे, अब बावन को उतारेंगे। अब यहाँ पे जो अंक रखना है उसी से गुना करना है, ठीक है। तो यहाँ पे पाँच रखेंगे, पाँच से ही गुना करेंगे तो पच्चीस पच्चे होगा एक सौ पच्चीस, यहाँ पाँच लिख देंगे। अब घटाएंगे, बारह में से पाँच गया सात, चार में से दो गया दो, यहाँ पे जोड़ेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या आ गया, सत्ताईस, तो अब नहीं लगेगा, तो सत्ताईस हो गया शेषफल। तो शेषफल यहाँ पे बचा है, इसका मतलब दो सौ बावन क्या है, पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। तो अब यहाँ पे क्या आया, पंद्रह, तो पंद्रह का वर्ग क्या होता है, पंद्रह का वर्ग होता है दो सौ पच्चीस, क्या होता है, दो सौ पच्चीस। तो दो सौ बावन से दो सौ पच्चीस तो छोटा है, तो अब पंद्रह के बाद क्या होता है, सोलह, यानी सोलह का वर्ग लेंगे तो सोलह का वर्ग होता है दो सौ छप्पन, क्या होता है, दो सौ छप्पन। तो दो सौ छप्पन जो है दो सौ बावन से बड़ा है, यानी दो सौ छप्पन में से किसको घटा देंगे, दो सौ बावन को, कितना आ जाएगा, चार आएगा, कितना आएगा, चार। अब तो इसका मतलब हुआ कि दो सौ बावन में अगर हम चार को जोड़ दें तो क्या आ जाएगा, दो सौ छप्पन, जो कि पूर्ण वर्ग संख्या है। दो सौ छप्पन किसका वर्ग है, सोलह का। तो दो सौ छप्पन का वर्गमूल क्या हो गया, सोलह। तो इसका उत्तर में हम क्या लिख देंगे, उत्तर में लिखेंगे चार जोड़ना है और जोड़ने के बाद जो संख्या आएगा उसका वर्गमूल होगा सोलह, तो चार कौमा सोलह इसका उत्तर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो आया है पंद्रह, उसके एक बाद वाला लेंगे तो सोलह, सोलह का वर्ग होता है दो सौ छप्पन। अब दो सौ छप्पन दो सौ बावन से कितना बड़ा है, चार बड़ा है, और दो सौ छप्पन का वर्गमूल होता है सोलह, यानी चार इसमें जोड़ेंगे तो जो संख्या आएगा वह पूर्ण वर्ग होगा, यानी उस संख्या का वर्गमूल होगा सोलह। तो इस तरह इस प्रश्न को हल करेंगे।
प्रश्न आठवां, एक हज़ार आठ सौ पच्चीस। अब इसका हम वर्गमूल निकालेंगे भाग विधि से। तो भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करने के लिए दाईं ओर से दो दो अंक का जोड़ा लगा लेते हैं। तो अठारह इधर, तो चार से लगेगा क्योंकि चार चौक सोलह, यानी चार का वर्ग होता है सोलह, पाँच का वर्ग पच्चीस, तो पच्चीस तो इससे बड़ा हो जाएगा अठारह से, इसलिए चार से लगाएंगे। तो चार का वर्ग सोलह, यहाँ पे चार लिख देंगे, यहाँ पे घटाएंगे, यहाँ पे जोड़ेंगे। अब पच्चीस को ऊपर से उतार देंगे। अब यहाँ पे दो रखेंगे और दो ही से गुना करेंगे, यानी यहाँ पे जो अंक रखा आता है वही उसी से गुना भी होता है। तो बयालीस दूना हो जाएगा एक सौ चौंसठ, दो से लगाएंगे क्योंकि तीन अगर रखेंगे तो तीन से ही गुना करेंगे, यानी तिरासी तिया इससे ज़्यादा हो जाएगा, इसीलिए दो रखेंगे और दो से ही गुना करेंगे। तो बेरासी दूना एक सौ चौंसठ, घटाएंगे, पाँच में से चार गया एक, बारह में से छः गया छः, इकसठ आ गया। इसको जोड़ देंगे, यहाँ पे दो लिखेंगे क्योंकि दो से लगाए थे। अब देखिए इकसठ नहीं लगेगा तो इकसठ क्या हो गया, शेष। तो इसका मतलब हुआ कि एक हज़ार आठ सौ पच्चीस क्या है, पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। अब क्या करेंगे, बयालीस का वर्ग लेंगे। तो बयालीस का वर्ग कितना होता है, बयालीस का वर्ग होता है एक हज़ार सात सौ चौंसठ। ठीक है, बयालीस गुना बयालीस करने पे कितना आ जाएगा, एक हज़ार सात सौ चौंसठ। तो एक हज़ार सात सौ चौंसठ एक हज़ार आठ सौ पच्चीस से कम है, हमें तो ज़्यादा चाहिए। तो बयालीस के बाद क्या होता है, तैंतालीस। तो तैंतालीस का वर्ग लेंगे, तैंतालीस का वर्ग होता है एक हज़ार आठ सौ उनचास। तैंतालीस का वर्ग क्या होता है, एक हज़ार आठ सौ उनचास। तो एक हज़ार आठ सौ उनचास एक हज़ार आठ सौ पच्चीस से ज़्यादा है। तो अब क्या करेंगे, एक हज़ार आठ सौ उनचास में से एक हज़ार आठ सौ पच्चीस को घटा देंगे तो आ जाएगा चौबीस। इसका मतलब हुआ कि एक हज़ार आठ सौ पच्चीस में अगर चौबीस को जोड़ दें तो क्या आ जाएगा, एक हज़ार आठ सौ उनचास आ जाएगा, जो कि पूर्ण वर्ग संख्या है। किसका वर्ग है, तो तैंतालीस का वर्ग है एक हज़ार आठ सौ उनचास। तो एक हज़ार आठ सौ उनचास का वर्गमूल हो जाएगा तैंतालीस। तो इसका उत्तर में क्या लिखेंगे, कितना जोड़ना है, चौबीस जोड़ना है, और जोड़ने के बाद जो संख्या आएगा उसका वर्गमूल होगा तैंतालीस। तो एक हज़ार आठ सौ पच्चीस में चौबीस जोड़ना है और जोड़ने के बाद जो संख्या आएगा उसका वर्गमूल क्या होगा, तैंतालीस। तो यहाँ पे देखना है बयालीस आया है तो बयालीस के बाद वाला संख्या क्या होता है, तैंतालीस। तो तैंतालीस का वर्ग में से एक हज़ार आठ सौ पच्चीस को घटा देना है, तो जो आएगा उसी को जोड़ना है इसमें, और जोड़ने के बाद जो संख्या आएगा उसका वर्गमूल होगा तैंतालीस।